नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आचार्य मयंक शर्मा। नव वर्ष 2024 की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को। दर्शकों, हम आपके लिए लेके आए हैं न्यूमरोलॉजी यानी अंक शास्त्र के अनुसार से आपका वार्षिक भविष्यफल। अगर आपके पास अपनी जन्म पत्रिका नहीं है तो कोई चिंता की बात नहीं है, आपकी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग हम आपको बताएंगे कि आपके लिए 2024 कैसा रहेगा, कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य, कैसा चलेगा काम कारोबार और कैसी रहेगी आपकी लव लाइफ और आपकी मैरिड लाइफ। ये सभी चीज देखने के लिए सारी पूरी इंफॉर्मेशन मूलांक एक से लेके मूलांक नौ तक आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर।
अंक शास्त्र आधारित भविष्यफल 2024, मूलांक से जुड़ी भविष्यवाणी, मूलांक अनुसार कैसी रहेगी सेहत, तरक्की करने के मिलेंगे कितने मौके, धन धान्य में आएगी कितनी बरकत, क्या कहता है शुभ अंक, शुभ रंग और शुभ दिन, 2024 में भाग्य देगा कितना साथ। Dharm Gyan पर देखिए मूलांक आधारित भविष्यवाणी। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है Numerlogy Prediction 2024 में। मैं हूं आपके साथ कविता राणा, मेरे साथ मौजूद हैं एस्ट्रोलॉजर Mayank Sharma जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद कविता जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
आज हम बात करने वाले हैं Moolank 7 से जुड़े जातकों के बारे में। जी हाँ, देखिए, अंक शास्त्र यानी कि न्यूमरोलॉजी astrology का ही एक पार्ट है। जैसे हमें पता नहीं होता कि हमारी बर्थ डिटेल्स जिनके पास कंप्लीट नहीं होती है, उन वो न्यूमरोलॉजी के सहारे अपने भविष्य को जान पाते हैं। और आज जो हम बात कर रहे हैं Moolank 7 के बारे में, तो आपको बताएंगे कि Moolank 7 का रूलर प्लैनेट कौन सा होता है और ये लोग किस नेचर के होते हैं, इनके लिए करियर की कौन सी फील्ड सबसे ज़्यादा सूटेबल होती है, ये लोग health वाइज, वेल्थ वाइज सब कुछ ओवरऑल कैसा रहता है और 2024 यानी कि नया साल इन लोगों के लिए कितना खास रहने वाला है, कितना शानदार साबित होगा, ये सब कुछ आज जानेंगे मयंक जी से। तो मयंक जी, सबसे पहले आप कैसे जाने कि आपका Moolank 7 बनता है, थोड़ा बताइए।
जी। देखिए, अगर आपका जन्म जो है किसी भी महीने में अगर सात तारीख को होता है और सोलह तारीख को होता है या पच्चीस तारीख को होता है तो आपका Moolank 7 बनता है।
हम्म,
और Moolank 7 कविता जी वो मूलांक है जो कहते हैं कि ये बहुत ही पावरफुल मूलांक में आता है और मिस्टीरियस एक कहना चाहिए नंबर है।
हम्म,
सात नंबर वाले जो हैं केतु का प्रभाव इनके ऊपर होता है। अब देखिए, जो व्यक्ति मायावी केतु के प्रभाव में रहेगा, आप भी ज्योतिष जानती हैं कि कैसा उसका स्वभाव रहेगा और कैसे उसके काम करने का तरीका रहता है।
जी।
तो केतु से प्रभावित व्यक्ति सबसे पहले तो ये धार्मिक स्वभाव के होते हैं, यानी कि Dharam Karam पूजा पाठ, चाहे किसी भी धर्म के हों, आप देखोगे आप अपने धर्म के प्रति कट्टर रहते हैं, पूजा पाठी होते हैं, दान दक्षिणा धर्म दयालु स्वभाव के होते हैं और केतु के प्रभाव के चलते हर कार्य को ये फटाफट से करना पसंद करते हैं।
हम्म।
लेकिन इनकी सबसे बड़ी खासियत ये कि आपको पता नहीं चलेगा ये अगले पल क्या कार्य करने वाले हैं।
हम्म।
ये हर चीज़ को रहस्य बना के रखते हैं। इनके मित्र बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये अपने मित्रों को भी सभी बातें नहीं बताते। कुछ चुनिंदा मित्रों को बताते हैं जिन पे इनको बहुत ज़्यादा भरोसा होता है। इंट्यूशन पावर ज़बरदस्त होती है।
हम्म।
मैंने देखा है कि जो तंत्र क्रिया में लीन रहते हैं, पुजारी पूजा पाठ में, ज्योतिष में, वास्तु में, या हीलिंग करते हैं या टेरो कार्ड रीडिंग करते हैं, वो Moolank 7 वाले जो हैं बहुत जल्दी कर लेते हैं और बहुत अच्छे ज्योतिषी भी बन जाते हैं, क्योंकि इनको पहले ही पता रहता है कि आने वाले समय में क्या घटना किस व्यक्ति के साथ या देश दुनिया में घट सकती है। तो ये इनकी सबसे बड़ी खासियत होती है। जीवन में बहुत तरक्की करते हैं, ऊंचाइयां छूते हैं, लेकिन संघर्ष बड़ा रहता है, खासकर 35 वर्ष की आयु तक।
जी।
भाई 35 वर्ष तक आपका करियर में उतार चढ़ाव जरूर बना रहता है, लेकिन उसके बाद जो है आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है।
तो बेसिकली काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस होते हैं, मतलब इनके मन में क्या चल रहा है ये आसानी से सामने वाले को पता नहीं लगने देते।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा कम भी बोलते हैं ये। कहते हैं ना कभी जो व्यक्ति कम बोलता है वो ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है।
जी।
पता नहीं उसके दिल में क्या चल रहा है, वो अगले पल क्या करेगा, कुछ नहीं पता है किसी को।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो आइए अब आप लोगों के बारे में ही चर्चा मयंक जी से मेरी हो रही है, तो 24 आपके लिए कैसा रहेगा, बात करते हैं आपकी health को लेकर सबसे पहले।
देखिए, इस वर्ष सामान्यतः सेहत को लेके कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, आपकी सेहत बड़ी अच्छी रहेगी इस वर्ष में। लेकिन कुछ महीने हैं जो सावधानी रखने के हैं, जैसे फरवरी का महीना, अप्रैल का महीना और अगस्त का महीना।
हम्म।
इन महीनों में आपको अपनी सेहत का विशेष कर ध्यान रखना चाहिए। इन महीनों में अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, जिनको कई देशों में यात्रा करनी होती है, तो इन महीनों में वो अपनी सेहत का विशेष कर ध्यान रखें और खान पान में आप ऑयली और जंक फूड जो है या फास्ट फूड जो है वो इन महीनों में थोड़ा कम खाएं, या अगर अवॉइड ही कर दें तो मेरी सलाह ये रहेगी बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म।
अगर आप बहुत ज़्यादा नॉन वेज या ड्रिंक करते हैं तो मैं Moolank 7 वालों को विशेष सलाह देता हूँ कि आपको कोशिश करें कि नॉन वेज और ड्रिंक करना छोड़ दें, क्योंकि केतु जो है आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं।
हम्म।
तो जो लोग Moolank 7 वाले होते हैं उनको बहुत ज़्यादा या तो नॉन वेज नहीं खाना चाहिए या ड्रिंक नहीं करनी चाहिए, या फिर अगर वो उस चीज़ को छोड़ देते हैं तो मायावी केतु का शुभ फल जो है वो 4 गुना बढ़ के इनको मिलता है और इनका भाग्य भी आगे बढ़ता है।
हम्म।
तो इस चीज़ का विशेष इनको ध्यान रखना चाहिए।
चलिए अब बात करते हैं आपके करियर को लेकर, तो मयंक जी क्या लगता है 24 में कितनी ऊंचाइयों को ये छू पाएंगे, कितनी बुलंदियों?
देखिए, करियर के लिहाज से कविता जी ये वर्ष इनके लिए अच्छा रहेगा।
हम्म।
जनवरी से लेके मई तक का समय अच्छा है और उसके बाद फिर जून और जुलाई के महीने जो हैं थोड़े से मध्यम रहेंगे और अगस्त के बाद फिर आपका जो बिजनेस है वो बहुत बढ़िया चलेगा।
हम्म।
इसी तरह नौकरी में वर्ष भर कोई ऐसी परेशानी नहीं है। अगर आप नौकरी चेंज करना चाहते हैं तो कभी भी चेंज कीजिए, इस वर्ष में आपको सफलता ज़रूर मिलेगी।
जी।
यानी कि जो आप करना चाहते हैं वो इस वर्ष में आप कर सकते हैं, आपके मन मुताबिक चीज़ें घटित होंगी।
मिस्टीरियस नेचर के हैं आप लोग, तो ऐसे में लव रिलेशनशिप्स के मामले में 24 आपके लिए कितनी खुशियां लेकर आ रहा है?
जी। देखिए 24 आपके लिए बहुत अच्छा रहता है। देखिए ये क्या नंबर है, नंबर सात जो है अपने लाइफ पार्टनर के लिए बहुत लॉयल रहता है। तो इसलिए अगर आपका लाइफ पार्टनर Moolank 7 का है तो आपके लिए खुश होने की बात है कि वो आपको बहुत प्यार करते हैं, आपकी सम्मान भी करते हैं और हमेशा आपका साथ देते हैं, हर परिस्थिति में आपका साथ देंगे। Moolank 7 वाले अक्सर देखा है कि लव मैरिज करना पसंद करते हैं, अपनी इच्छा से शादी करते हैं, क्योंकि इनको पता होता है कि ये व्यक्ति मेरे लिए ज़्यादा बेहतर साबित हो सकता है। तो इसलिए इस वर्ष आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। संतान प्राप्ति के योग बनते हैं अगर आप चाह रखते हैं तो ये वर्ष आपके लिए बहुत ही मंगलकारी है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आपकी वेल्थ को लेकर। जी हाँ, वेल्थ वाइज 2024 आपको कितना स्ट्रांग और सूटेबल बनाएगा, स्टेबल रखेगा, आइए जान लेते हैं।
देखिए धन के लिहाज से ये वर्ष आपके लिए अच्छा रहेगा।
हम्म।
धन लाभ आपको निरंतर प्राप्त होगा और धन संचय भी होगा। पिछले अगर आप देख रहे हो कुछ वर्षों में अगर उतार चढ़ाव थोड़ा बना रहा है तो इस वर्ष जो है आपका एक स्टेबिलिटी आ जाएगी, यानी कि निरंतर आपको धन लाभ होता चला जाएगा। तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। घर लेना है, गाड़ी लेनी है, ज़मीन लेनी है या आपको इस समय विदेश यात्रा करनी है घूमने के लिए, तो ये समय जो है ये वर्ष बहुत अच्छा रहेगा।
Lucky number, lucky day, lucky colour.
Lucky number देखिए इस वर्ष का आपके लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है वो एक नंबर आपके लिए और पाँच नंबर, ये बहुत भाग्यशाली आपके लिए नंबर रहेंगे इस वर्ष के। और लकी अगर दिन की बात करें तो Moolank 7 वालों के लिए देखिए सोमवार का दिन बहुत अच्छा माना गया है, बुधवार का दिन और आपके लिए शुक्रवार का दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ माना गया है। और अगर रंग की बात करें तो आपके लिए पीला रंग सर्वोत्तम माना गया है, उसके बाद फिर लाल रंग भी आपके लिए अच्छा है, सफ़ेद रंग भी बेहतर रहता है। आप काले रंग को अवॉइड करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
चलिए जाते जाते मैं जी रेमेडीज क्या बताएंगे 2024 को लेकर?
देखिए इस वर्ष में वैसे तो बहुत ज़्यादा कोई परेशानी आपको नहीं रहेगी, लेकिन रेमेडीज़ के तौर पर क्या करें, आपको भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए और सबसे पहले नित्य उठते ही आप जब पूजा करें तो गणेश जी की आराधना करना ना भूलें, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा।
जी।
और कहते हैं केतु से प्रभावित व्यक्ति अगर गणेश जी की पूजा हमेशा करें, रोज़ करें, तो बहुत ही ये आपके लिए मंगलकारी रहेंगे और आपके सभी तरह के आपको कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी। हल्दी या केसर का इस्तेमाल ज़रूर करें, खाने में भी करें और इनका टीका भी लगाएं तो आपको विशेष लाभ मिलेगा।
चलिए, तो ये थे मेरे साथ Mayank Sharma जी, जिनसे मैंने जाना कि आप लोगों के लिए, क्योंकि शनि का ये साल है 2024 और केतु से ज़्यादा प्रभावित आप लोग रहते हैं, Moolank 7 नंबर वाले लोग, तो ऐसे में ये साल आप लोगों के लिए कितना कुछ लेकर आ रहा है। इसी के साथ हम दोनों को दीजिए इजाज़त।
जी।
नमस्कार।